दोस्तों अब सोचो मत अब वक्त है उठने का अपने उस जन्नायक के साथ खड़े होने का जिसने ता उम्र राजिस्थान का भला किया आपका एक वोट फिर से राजिस्थान को विकास की ओर अग्रसर कर सकता है अब आप पूछेंगे कि भला हम क्यूँ वोट दे हमें क्या मिला तो एक बात आप खुद ही बताईए क्या अस्पताल में मिलने वाली निशुलक दवाओं से आपके परिवार का भला नहीं हुआ क्या दो रुपे में अन लेकर किसी परिवार को दो वक्त का भोज़न नसी बोना कोई छोटी बात है अब आप ही बताईए क्या किसी बेसाहरा बुज़ुर्ग के लिए पेंशन देना कोई आमसी बात है ये तो गिनी चुनी योजनाए हैं लेकिन ऐसे कई कार रहे हैं दोस्तों जो अशोग घहलोत ने आपके और आपके परिवार के लिए किये तो अब वक्त है घहलोत साब का साथ देने का और उन्हें फिर से मुख्य मंत्री बनाने का तो सोचिए मत उठाईए अपना हाथ और दीजिए घहलोत साब का साथ तेरे ना हो जाए नहीं तेरे ना हो जाए